नमस्कार इस्तुदियोत में आंसुमान गुस्सामी अंड्रो बुरेखोर एटियाव अरंपो होई से बुल लोजर राजनिती सांड्रो बुरेखोर अंड्रो बुर्सामी अंड्रो न गुजर राजनिती केंड्रो कर चला हमपुणनोर भांगी अवसे यह एने रे जगन मुहन रेद्दि जी दल YSR Congress Party के दलर केंज़यो कर्ट जालाज एने रे बुल्लोजर रहाथू रहा देखिवले पॉआगोई शे अवड़ा भूतिर टेड़े पल लिट्ट तुवाई केवाखन बुल्लोजर रहाथू रहाजी बुल्लोजर रहाज भागील कोई निर्मान कड़ा जी केंज़यो कर्चले आसे एने केंज़यो कर्चले भूल्लोजर रहाथू रादिकमिनी पवागई से अवड़ा पल री टेड़े पल लिट वाई केवखन बुल्लोजर रहाए ब्रिःगोद अभीजान हातथ पल लिट्ट से संवरोगोणाई जुर स करें तेले गुड़ा हम पार्टिये प्रती हुदर राज निजी कोड़ा रोभीजू कार्चलाट उस्से दोगले उस्सो नियाईलर मुजिया पाई से गोई YSR कॉंग्रिस पार्टी जी जगन मुहां नियाद दिरे डॉल ऑंज़ पने केपिटल रिजोन डेवलोम्मेन अफरीटरी बिरुद्धे जनाई से प्राइक्टाबान और ये अफरीटिये ब्रिखत उस्से रुबीजाम शलाई से केंडियो कार्चलाट उस्सो नियाईले उस्से नसलाबर में लिड़्डेग दीसे लंभ्रपोने हर खे प्रहा हना किनु क बार जुनाथ हपट ग्रहन कोडीले अंठ्रोपोने खर मुखा मंटी रुपे तेलीगुद अखम पार्टिर मुडबी संद्रोबाबनाई दिवे और हाहन भार ग्रहन कोडीले नवो निर्मिताजी केंडियो कार्चलाई केंडियो कार्चलाथ एनडरे बूलनाजर होयात भांगी दिया पुरिलाख खित होई से के दिन मान पूबे खे दल तुडे मुखा मंट्री असल जगन मुखन रेद्धी जी दल वाई एस आर सीपी के दलियों जी केंडियो कार्चलाई आसल खे केंडियो कार्चलाई एनडरे नवो निर्मिताओ एनडरे केंडियो कार्चलाई भांगी दिया होई से आरो बट्टा मनर्जी सरकार, हे संद्रबबबु नाइजूर सरकार एने दुरे हातूरारे उस्तेफ सुल्वा परिलोखित हुए से खेस्थानप युवा जना स्रमिक राइठू कॉंग्रेस पार्टी जगन मुहन रेद दौला सिल्वा दौलर एने दुरे नवान रिमी तो केंडियो कार्च जाले एने दौलर भांगी दिया हुए से आरो हे दौलर तर्फोर प्रा उस्तो नियालोर मोजिया पाइसे वे त्यामने के ओभीजु गुठ्था पन कोरी से प्रती खुद हर राजबीती कोरी से संद्रभभु नाइद वे कि बट्टमान अबस्थात एने दौलर ने परवेग दिखिबले पागोई से और उस्तो नियाले उस्तो नस्तो नाश्वलाबर भाबे अंज पने केपिटेल रिजन डेबलम्मेन अप्ट्राइटिक निर देख जीसिल किन तैने दौलर नोर नियों मामानी तेले गुद हम प जी खमू नेता आसिल तेयोंनु केराए भोरी आसिल कियों बट्टमान अबस्थात हाखोक्यों दौलर तार जेदी केंजियो कर्जले बुलिकले केने धरन राएक परिवेखिया होकल हुए जाने आजिर पर एमाहर आगोते याटे जगन मुहन रेड़ी हमापते शिल याटे अंध्रपोदी खरके खमार मुध्खमान ट्री बान एता पालिन ताबा हमापती काया दुगरे होकल हुए याटे हमापते होई से बिभिन न दोलियों किद्धान तो ग्रहन कोरा होई शिल जुनात नोतून सरकार आहिल संद्रबमु नाइडूर सरकार अंध्रपोदे खचापन होल और टार पे सोते याटे दिखेबले पागोई से पुर्भबर मुखमान ट्री और थत के YSCRP के दलतूर जगन मुहन रेड़ी जी दल के दलर एने दुगरे नोतून कोई निर्मीच जी केंडियो कर जालो अने दुगरे भागी दिया होई से हाथ मेर खुल दिखेबले पागोई से भुल लोतर राजमी ती एने दुगरे प्रखा अने अध्बा होत्रा किसे और ओभी चुगुथा पन होई से जे संद्रबमु नाइडूर सरकार प्रखा अने या प्लोती जान झे परखा आ मी उस नियालोर मोजिया पाइसे उस्व अने जोयालोर अभांजवन ऐसे जे एने जर नरो श्ते बरीजान बborदर अखिबलागे कि ईंडेगोट को मैर्व तुर मिरीज कton डो दिया होई से महन टालोर ग्वासे है हे मственный सुग्षा पलक नम आपूम veto कम एसे वीज स्टेड एली इन बॉर्यूट इस निस बॉल्डोसर जेह टो देमलिश यसर्जीप आफीस इताडे पली मंगलगिवी इताडे जुप प्रसीजर फॉल्य इन युप इन निए तॉर मिव झालाइज आप निए द्यूंत इन निए इन वार्वर्माटाइज इताडे according to high court the due procedure has to be followed. After giving confirmation report from CRDA then YSRCP party will have time to appeal and we can go to tribunal if we lose the case in tribunal then they have to dismantle it according to the rules and regulations. Irrespective of that for vendetta politics today Telukadesan party given orders to CRDA and CRDA given notice without having any time and within hours within two hours that entire office has been dismantled. This is pure vendetta politics of TDP. What actually going in Andhra Pradesh is the rule has to be for delivery of their manifesto and implementation of the policies. Not for violation of rules and regulations even from high court also they have not followed the procedure. Chandrababh Naidu CM of Andhra Pradesh whenever he visits to Mangalagiri he will see everyday that office on the way that office will come. Because he don't want to see that office there he initiated this ugly demolition. This is quite condemnable in coming days such things are not to happen we will expect but we are not having trust on them. Today.